Hello दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Edu Abode में। मेरा नाम हर्ष। आज हम जिस चैप्टर की शुरुआत करने जा रहे हैं वह है Ncert class6 history का चैप्टर नंबर 11। चैप्टर नंबर 1 टू 10 हम पहले ही कवर कर चुके हैं। अगर अभी तक आपने वे सारी वीडियो नहीं देखी है तो आप हमारे इस चैनल Edu Abode पे जाएं, वहां पे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी history की, आप वहां पर जाकर इन सब वीडियोस को देख सकते हैं। उसके अलावा हमने वहां पे जो चैनल है उस पर ज्योग्राफी और आपका सिविक्स और साइंस भी कवर कर रखे हैं, तो वो भी जाकर आप वीडियोस वहां पर जरूर देखिएगा। आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक हमारे इस चैनल Edu Abode को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और शेयर जरूर करिएगा कि जो नॉलेज है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक स्प्रेड हो सके। उसके अलावा अगर आप हमारे इस फेसबुक पेज को सॉरी फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पेज Edu Abode को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और फॉलो जरूर कर दीजिएगा कि जो भी आने वाली वीडियो आपका नोटिफिकेशन को पहुंच सके। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं चैप्टर नंबर 11। चैप्टर नंबर 11 जिसका नाम है न्यू एम्पायर्स एंड किंगडम्स। याद रखिएगा क्या, new empire and kingdoms. The Gupta dynasty was famous dynasty of India. देखिएगा जो Gupta dynasty है वो बहुत ही फेमस डायनेस्टी थी किसकी, इंडिया की। It was founded by Chandragupta one. याद रखिएगा कि Gupta dynasty किसने फाउंड करी थी, फाउंडेड बाय चंद्रगुप्त वन, मतलब चंद्रगुप्त वन ने इसकी स्थापना करी थी। It became prominent and powerful during the reign of Samudragupta and Chandragupta second, also known as Vikramaditya. और ये जो डायनेस्टी, अ, आपकी हुई, च-, Gupta dynasty हुई, ये बहुत ही ज्यादा फली फूली और जो बा-, फा-, पावरफुल हुई वो किसके रेन में हुई, मतलब किसके शासनकाल में हुई, एक तो Samudragupta के और फिर चंद्रगुप्त सेकंड के कार्यकाल के दौरान ये बहुत ही ज्यादा पावरफुल और प्रोमिनेंट हो गई। प्रयाग आज जो इलाहाबाद है, उज्जैन आपका, और उज्जैन आपका मध्य प्रदेश में है, एंड पाटलिपुत्र जो पटना, आज का जो पटना है उसको ही पहले पाटलिपुत्र कहते थे, were the important centres of Gupta ruler. ये तीनों की तीनों जगह जो हैं याद रखिएगा, प्रयाग यानी इलाहाबाद, उज्जैन और पाटलिपुत्र जो है वो इंपॉर्टेंट सेंटर थे गुप्ता रूलर के। इंपॉर्टेंट सेंटर कौन-कौन से थे, एक तो प्रयाग यानी इलाहाबाद, उज्जैन और Pataliputra. Prashasti provide information about the ruler of this period. अब हमें क्वेश्चन आता है कि इन सब के बारे में, एम्पायर्स वगैरह के बारे में हमें कहां से पता लगता है, तो एक प्रशस्ति है, प्रशस्ति, ठीक है, प्रशस्ति ही हमें इन सब के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती है, रूलर्स के बारे में कि वहां पे वो किस तरीके से रूल किया करते थे। Prashasti of Gautamiputra Shri Satakarni the Satavahana ruler has also been found. और यहीं पे प्रशस्ति जो है गौतमीपुत्र श्री सतकर्णी जो सातवाहन रूलर्स थे उनकी भी प्रशस्ति हमें मिली है। Prashasti is an Sanskrit, is a Sanskrit word which mean in praise of. देखिएगा प्रशस्ति एक संस्कृत वर्ड है जिसका मीन होता है इन प्रेज ऑफ।
अब आ जाते हैं हम अगले टॉपिक की तरफ जिसका नाम है Prayag Prashasti. What does it contain. देखिए आप प्रयाग, Prayag Prashasti है उसमें क्या कंटेन है, मतलब Prayag Prashasti से हमें क्या-क्या पता लगता है। It is an, it is long inscription inscribed on Ashokan pillar at Prayag. ये सबसे लंबा इस, इंस्क्रिप्शन है जो अशोका पिलर प्रयागराज पे इंस्क्राइब्ड यानी गड़ा हुआ है। It was composed as kavya, और ये काव्य के रूप में आपका कंपोज्ड है, बहुत ही लंबे सेंटेंसेस हैं, by Harisena the poet and minister of Samudragupta. ठीक है, ये किसने कंपोज किया था? ये कंपोज है काव्य के रूप में कंपोज है, हरिसेना जो है उसने कंपोज किया था। हरिसेना कौन है? Samudragupta के कार्यकाल के दौरान पोएट और मिनिस्टर थे। It, it, it mentions about the great grandfather, grandfather, father and mother of Samudragupta. और हमें यहां से यह भी पता लगता है कि Samudragupta के ग्रेट पर दादा यानी और फिर उसके बाद दादा और उसके पापा मम्मी, Samudragupta के माता पिता के बारे में भी हमें यहीं से पता लगता है प्रग-, Prayag Prashasti से। It said that Kumara Devi the mother of Samudragupta, याद रखिएगा कुमारा देवी, कुमारा देवी Samudragupta की मदर कौन से, कहां से बिलोंग करती थी? वो लिच्छवी गणा से बिलोंग करती थी। कहां से? लिच्छवी गणा से बिलोंग करती थी। और उनके पा-, फादर, Samudragupta के फादर जो हैं चंद्रगुप्त जो हैं वो पहले रूलर थे Gupta dynasty के जिनको टाइटल मिला था, उन्होंने अपने, अ, उन्होंने अडॉप्ट किया था टाइटल महाराजा अधिराज का। किसका? महाराजा अधिराज का। सन-, Samudragupta also adopted the same title. देखो Samudragupta जो है उन्होंने भी यही टाइटल अडॉप्ट किया था। Samudragupta great grandfather and grandfather are mention simply as Maharaja. और यहाँ पर एक <clears throat> इंपॉर्टेंट नोटिस, इंपॉर्टेंट नोट करने वाली बात यह है कि देखिए कि Samudragupta के पापा जो है चंद्रगुप्त, ठीक है, उन वो Gupta dynasty के ऐसे पहले रूलर थे जिन्होंने टाइटल अ-, अपने आप को अडॉप्ट किया महाराजा अधिराज का। किसका? महाराजा अधिराज का। Samudragupta ने भी सेम ही टाइटल अडॉप्ट किया, कौन सा? महाराजा अधिराज का। पर उनके परदादा और दादा में ऐसा कोई भी मेंशन नहीं है, उनमें सिंपली मेंशन है महाराजास। क्या? महाराजा। तो अब हम ये थोड़ा सा जान लेते हैं कि Prayag Prashasti में क्या क्या है। ये देखिए लॉन्ग इंस्क्रिप्शन है जो अशोका पिलर प्रयागराज पे मेंशन है। इसको लिखा, इस, किसके द्वारा लिखा गया? ये हरिसेना एक कोर्ट पोएट थे, अ, Samudragupta के और मिनिस्टर, ठीक है, भी थे। और वहां पे इसके बारे में हमें Prayag Prashasti से Samudragupta के ग्रेट ग्रैंडफादर और ग्रैंडफादर, फादर, मदर के बारे में पता लगता है। देखिए Samudragupta की मा-, माता जी जो थी उनका नाम था कुमारा देवी और वो लिच्छवी गणा से बिलोंग करती थी। उनके पापा जो थे Samudragupta के, उनका नाम था चंद्रगुप्त। वो ऐसे पहले रूलर थे Gupta dynasties के जिन्होंने टाइटल अडॉप्ट किया महाराजा अधिराज का। Samudragupta ने भी सेम टाइटल अडॉप्ट किया महाराजा अधिराज का। पर इंपॉर्टेंट बात यह है कि Samudragupta के जो ग्रेट ग्रैंडफादर्स हैं यानी परदादा दादा, उनके यहाँ पे ऐसा कोई भी टाइटल मेंशन नहीं है, उसमें सिंपली मेंशन है महाराजाज। ठीक है, अब हम आ जाते हैं आगे की तरफ Samudragupta के बारे में।
देखिए Samudragupta as mention in the Prayag Prashasti. Harisena has describe Samudragupta as warrior. देखिएगा हरिसेना जो है, जो कोर्ट पोएट और मिनिस्टर थे Samudragupta के, उन्होंने Samudragupta को एक वॉरियर योद्धा के रूप में, एक किंग के रूप में, एक जीतते हुए किंग के रूप में बैटल में उस तरीके से, और इन सब चीज के बारे में वहाँ से पता लगता है, इसके तरीके से डिस्क्राइब किया है हरिसेना ने। He has also describe him as equal to the god. और उसके बाद हरिसेना ने Samudragupta को भगवान के समान ही दर्शाया है, डिस्क्राइब किया है। He has described him as whose bodies look charming due to plenteous beauty of the marks of hundreds of scars caused by different weapons. देखिए उन्होंने कैसे डिस्क्राइब किया है, describe him as whose, whose body look charming due to plenteous beauty of the marks of hundreds of scars caused by the different weapon. और कुमार हरिसेना ने Samudragupta को इस तरीके से डिस्क्राइब किया है कि उनकी बॉडी इसलिए बहुत अच्छी, ज़्यादा खूबसूरत लगती है, चार्मिंग लगती है, क्योंकि उनके जो शरीर पे बहुत सारे डिफरेंट वेपन्स के निशान गड़े हुए हैं। Samudragupta was an efficient veena player as is evident from his coins. अब हम आ जाते हैं Samudragupta एक्सपेंशन पॉलिसीज के बारे में आ जाते हैं। अब हम पढ़ेंगे Samudragupta की एक्सपेंशन पॉलिसीज जो हैं उसके बारे में हम पढ़ेंगे। देखिए Samudragupta expansion policies in the Prayag Prashasti, किसमें? Prayag Prashasti में Harisena has describe four different kinds of ruler and Samudragupta policy toward them. देखिए हरिसेना ने चार डिफरेंट टाइप के रूल, रूलर्स के बारे में, Samudragupta के बारे में, ऐसे पॉलिसीज के बारे में डिस्क्राइब किया है। पहला, ruler who were defeated and included the empire. The nine ruler of Aryavrat were uprooted and their kingdom were made part of the empire. पहला तो वो ruler, rulers who were defeated and include in the empire, जो रूलर हार गया और उसके बाद उसका एम्पायर में, अपने एम्पायर में उस चीज का इंक्लूड कर दिया, उनकी जो टेरिटरी थी वो इंक्लूड कर दी। ऐसा ही एक हमें मिलता है, देखिए कहते हैं nine ruler of Aryavrat, no ruler जो आर्यव्रत के थे उनको अपरूटेड कर दिया, वहाँ से उखाड़ फेंका और उनके जितने भी पार्ट थे वो अपने किंगडम के एम्पायर में मिला दिया, जितने भी उनके किंगडम थे उनको अपने एम्पायर में मिला दिया Samudragupta ने। Second ruler who surrender but were allowed to rule their kingdom. दूसरा ये था कि देखिएगा कि रूलर जो थे वो सरेंडर तो कर देते थे पर वो अपने किंगडम में अलाउड होता था उन्हें कि वो रूल कर सकते हैं। The 12 ruler of Dakshinapath were allowed to rule their kingdom when they surrender after their defeat. इसका एग्जाम्पल हमको मिलता है 12 रूलर ऑफ दक्षिणापथ, ठीक है, दक्षिणापथ के 12 रूलर जो थे उनको ये अलाउड किया गया कि तुम अपने किंगडम पे रूल कर सकते हो जबकि वो हार चुके थे। उसके बाद तीसरा आता है ruler who brought tribute follow his order and attention in court. तीसरे वो होते कि रूलर वो जो ट्रिब्यूट लाते थे और उनके ऑर्डर्स को फॉलो करते थे, कोर्ट में आया करते थे जब बुलाते थे। उसका एग्जाम्पल है the ruler of inner state. Ruler of inner state मतलब अंदरूनी स्टेट के जो रूलर थे, जैसे कि असम के रूलर, असम के, कोस्टल बंगाल के रूलर, नेपाल के रूलर, और number of Gana Sangha in the north west, और जितने भी गहना गण थे और संघ थे वहां पे नॉर्थ वेस्ट में, उनके रूलर जो थे, इसी सब इसके एग्जाम्पल हैं। Fourth, ruler who offered their daughter in marriage. तीसरा वो जो रूलर अपनी ऑफर दे देता था मैरिज के लिए। The ruler of outer state, जैसे कि आउटर स्टेट बाहर के स्टेट के जो रूलर थे, the descendant of Kushans and Shakas and the ruler of Sri Lanka submitted to him and offered their daughter in the marriage. उसके बाद जैसे कि कुषा, कुषाण जो थे रूलर, उनके डिसेंडेंट, शाकास के डिसेंडेंट, उसके बाद श्रीलंका के जो रूलर थे उन्होंने अपनी डॉटर्स को Samudragupta के समक्ष ऑफर किया था। तो उनकी चार Samudragupta की एक्सपेंशन पॉलिसी थी, याद रखिएगा, ये चारों अभी हमने डिस्कस किए, ठीक है। कि पहले तो वो रूलर थे जो हार जाते थे, फिर उसका एम्पायर जो था वो अपने किंगडम में मिला लिया, सॉरी किंगडम जो था उनका अपने एम्पायर में मिला लिया जाता था। जैसे कि नाइन रूलर ऑफ आर्यव्रत थे, उनको अपरूटेड कर दिया और उनके एम्पायर को, उनके किंगडम को अपने एम्पायर का पार्ट बना लिया। उसके बाद दूसरे वो रूलर एक्सपेंशन पॉलिसी में दूसरे वो था कि रूलर जो सरेंडर कर देते थे पर उनको कुछ ना कुछ लिमिटेड दे दी जाती थी कि तुम रूल कर सकते हो। इसका एग्जाम्पल है ट्वेल्व रूल ऑफ दक्षिणापथ, ठीक है, उन्होंने उसको रूल करने के लिए दिया और जबकि वो हार चुके थे। उसके बाद तीसरा आता है ruler who brought tribute follow his order and attention in court. उसके बाद तीसरा ये आता है कि जो रूलर उनके लिए ट्रिब्यूट या फिर ऑर्डर उनके अटेंड करते थे कोर्ट को, उसका एग्जाम्पल है जैसे असम के रूलर, कोस्टल बंगाल, नेपाल और गणा शंगा जो थे उनके। उसके बाद है जो रूलर अपनी डॉटर को मैरिज के लिए ऑफर करते थे, इसका एग्जाम्पल है इनर स्टेट के जैसे कुषाण के डिसेंडेंट और शाकास के डिसेंडेंट पूर्वज जो थे वो, उसके अलावा श्रीलंका के जो रूलर थे उन्होंने भी अपनी डॉटर को मैरिज के लिए ऑफर किया है। वन टू थ्री फोर याद रखिएगा ये, अ, आपका क्रम। उसके बाद हम देखते हैं, देखिए कि पहला रूलर, पहले जो मैप में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, जो पहला था वो यहाँ पे है प्रयाग, उसके बाद दूसरा इधर, तीसरा आपका ये वाला हिस्सा हो गया आपका नेपाल का, फिर ये असम का हिस्सा जो हो गया, उसके बाद चौथा आपका नॉर्थ वेस्ट की ये श्रीलंका, जिन्होंने अपनी चौथा वो जिन्होंने अपनी बेटी को ऑफर किया, कौन कौन सा ये आप मैप में देख सकते हैं। उसके बाद आ जाते हैं हम Samudragupta के बारे में, सॉरी चंद्रगुप्त सेकंड के बारे में। He was the son of Samudragupta. Chandragupta जो सेकंड थे वो Samudragupta के सन थे, यानी लड़के थे। Samudragupta is mention in the genealogy of Chandragupta second. देखिए जेनियलिस का मतलब होता है, जीनियलिस का मतलब एंचेस्टर, लिस्ट ऑफ एंचेस्टर, उनके पूर्वजों की जो लिस्ट होती थी उसको ही क्या बोलते थे, जेनियलिस बोलते हैं। उसके बाद We know about him from the inscription and coin. और हमें समुद्र चंद्रगुप्त के बारे में कहाँ से पता लगता है? देखिए इंस्क्रिप्शन से और कॉइन से हमें वहाँ के उनके बारे में पता लगता है। He defeated the Shaka of western India. Chandragupta second ने शाका जो थे उन वेस्टर्न इंडिया में उनको मात दी थी, उन्हें डिफीट किया था। His court was full of learned man including Kalidas the poet and Aryabhata the astronomer. और चम <clears throat> याद रखिएगा, बहुत ही रिमेंबर चीज ये है, याद रखने वाली चीज है कि इनके कोर्ट में बहुत ज्यादा पढ़े लिखे लोग हुआ करते थे, जैसे कि कालिदास, आर्य, आर्यभट्ट एस्ट्रोनॉमर हो गए, कालिदास पोएट हो गए। तो कभी भी क्वेश्चन आ जाए कि कालिदास और आर्यभट्ट किसके कोर्ट में काम वर्क किया करते थे, तो वो है Chandragupta second. The Chinese pilgrim Fahien, जो फाहियान चाइनीज पिलग्रिम्स थे वो भी चंद्रगुप्त सेकंड के <clears throat> उसमें आए थे, रेन में आए थे। जब चंद्रगुप्त सेकंड का राज चल रहा था तभी वो आए थे। विक्रम संवत, विक्रम संवत आप कैलेंडर में भी देखते होंगे, विक्रम संवत वगैरह उसी के बारे में। It began in 58 BCE, ये आज से, आज से अट्ठा, सॉरी, अट्ठावन सौ बिफोर क्राइस्ट ईरा, मतलब जीसस क्राइस्ट के जन्म होने से अट्ठावन वर्ष पहले ये स्टार्ट हुआ। It is traditionally associated with Chandragupta second, और ये जनरली हम किसको एसोसिएट करते हैं? चंद्रगुप्त सेकंड को। Who started it to mark his victory over the Shaka. ये स्टार्ट होता है तब से जब इन्होंने शाका के ऊपर शाकास जो थे उनके ऊपर विक्ट्री यानी जीत हासिल करी, तभी इन्होंने एक टाइटल लिया विक्रमादित्य का। जब इन्होंने शाकास को हरा दिया था तभी इन्होंने विक्रमादित्य का टाइटल लिया। तो विक्रम संवत याद रखिएगा कि अट्ठावन सौ बीसी यानी जीसस क्राइस्ट के अट्ठावन सौ वर्ष पहले ये ट्रेडिशनली था एसोसिएटेड है किससे? चंद्रगुप्त सेकंड से। ये विक्रम संवत क्या है कि ये मार्क दिखाता है कि जो चंद्रगुप्त सेकंड ने शाकास को विक्ट्री करी थी उनके ऊपर उसका है। और उसी के दौरान जब शाकास को हराया था तभी चंद्रगुप्त सेकंड ने विक्रमादित्य का टाइटल एज्यूम किया था। It has been adopted as a national calendar, और ये आज हमारा नेशनल कैलेंडर अडॉप्टेड है along with the Georgian calendar. Georgian calendar के साथ साथ ये हमारा नेशनल कैलेंडर है। उसके बाद आ जाते हैं rise of Harshavardhana. He ruled about 1400 years ago. जो चंद्र सॉरी हर्षवर्धना जो है, हर्षवर्धन, उन्होंने 1400 साल पहले राज किया। Harshacharita, a biography of Harshavardhana written in Sanskrit by poet Banabhatta, provide information about him. तो अब एक क्वेश्चन आता है कि हमें हर्षवर्धन के बारे में कहाँ से पता लगता है। देखिएगा, हर्षवर्धन के बारे में हमें एक बुक से पता लगता है, बायोग्राफी से पता लगता है, जिसका नाम है हर्षचरित्र। हर्षचरित्र जो है वो हर्षवर्धन की बायोग्राफी है, संस्कृत में लिखी गई है, और इसको लिखने वाले कौन है? बाणभट्ट। बाणभट्ट जो थे वो इनके कोर्ट पोएट थे हर्षवर्धन के। उसी से हमको हर्षवर्धन के बारे में पता लगता है। This biography provide the genealogy of Harsh and end up with his becoming king. और ये हमें उसके बारे में बताता है कि इनके जो एंचेस्टर वगैरह थे, लिस्ट ऑफ एंचेस्टर्स के बारे में बताता है। और ये खत्म हो जाता है जब हर्ष किंग बने, उसके बाद ये खत्म हो जाता है इनके। Xuanzang, the Chinese pilgrim, came to his court and provide a detailed account of his saw. Harsha became king of Thaneshwar after the death of his father and elder brother. देखिएगा हर्ष, हर्षा जो थे वो कब किंग बने? किंग वो बने थानेश्वर में, सॉरी किंग ऑफ थानेश्वर बने जब उनके पापा और ब्रदर यानी भाई की मृत्यु हो गई थी, उसके बाद वो किंग बने। When his brother in law was killed by the ruler of Bengal, he took over the kingdom of Kannauj and include it in his kingdom. देखिएगा जब इनके ब्रदर की, ब्रदर इन लॉ की मृत्यु हुई, मतलब मार दिया गया रूलर ऑफ बंगाल के द्वारा, तब इन्होंने किंगडम जो था कन्नौज किंगडम था वो अपने ही किंगडम में इंक्लूड कर लिया। He occupy both Magadh and Bengal, इन्होंने बंगाल और मगध को भी ऑक्यूपाई किया। तो आप याद रखिएगा हमने पढ़ा था आपका <clears throat> कौटिल्य के समय में कि आपका मौर्यन डायनेस्टी के बारे में पढ़ा था कि कितनी पावरफुल मगध डायनेस्टी हुआ करती थी उस समय, जो मगध राज्य था वो कितना पावरफुल था। तो आप रखिएगा कि हर्षवर्धन ने मगध को भी जीता, उसके बाद उन्होंने बंगाल को भी ऑक्यूपाई किया। He was defeated by Pulakeshin, Pulakeshin second, और इनको किसने हराया? पुलकेशिन सेकंड ने हराया, जो चालुक्य रूलर थे। When he tried to cross Narmada to conquer the Deccan, जब ये नर्मदा पार कर रहे थे डेक्कन जाने के लिए, डेक्कन को कॉन्क्योर करने के लिए, तभी पुलकेशिन सेकंड जो चालुक्य रूलर थे उन्होंने इसको, इनको पराजित कर दिया हर्षवर्धन को। अब आ जाते हैं हम conflict between the Chalukyas and Pand Pallavas. देखिए ड्यूरिंग दिस पीरियड, देखिए इसी पीरियड के दौरान जो चालुक्यास और पल्लव जो थे साउथ में, साउथ इंडिया में, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट डायनेस्टी थी। कौन कौन सी? चालुक्य एंड पल्लव जो थी साउथ इंडिया में बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट डायनेस्टीज थी। Pallava ruled in the region around their capital Kanchipuram to Kaveri delta. अब देखिएगा कि पल्लव जो थे वो कहां से कहां तक रूल करते थे। देखिए उनकी एक कैपिटल थी कांचीपुरम और उसके बाद कावेरी डेल्टा जो है वहां तक का वो आपका रूल करते थे। अब आ जाते हैं वेयर द चालुक्याज रूल, चालुक्य कहां से कहां तक रूल करते थे कि देखिए रायचूर दोआब से लेकर रिवर कृष्णा एंड तुंगभद्रा तक। ठीक है, कौन रायचूर दोआब को रूल करते थे? जो रायचूर दोआब है वो कृष्णा एंड तुंगभद्रा रिवर जो है उसके बीच में है रायचूर दोआब, उसको ही रायचूर दोआब बोलते हैं। वहां वो क्या करते थे? रूल करते थे Chalukyas. These two kingdoms frequently raided one another land, especially the capital cities which were prosperous town. अब ये जो दोनों रूलर्स थे, किंगडम्स थे, चालुक्य और पल्लव जो थे, वो आपस में ही एक दूसरे पे लैंड पे कब्जा करते थे, रेड करते थे। जब ज्यादातर वो जो करते थे वो कैपिटल सिटी जो होती थी वहां पे करते थे, क्योंकि वो जो था वो प्रॉस्पेरियस टाउन हुआ करते थे।
एहोल, एहोल जो है वो कैपिटल थी किसकी? चालुक्यास की कैपिटल थी। Important trading and religion centre with number of town, ये बहुत ही ज्यादा ट्रे-, अ, ट्रेडिंग और रिलीजन सेंटर हुआ करता था। एहोल जो था वो रे-, उनकी कैपिटल थी चालुक्यास की। Chalukyas and Pallava were replace the Rashtrakuta and Chola dynasty. अब चालुक्य और पल्लव जब हटे तो उनकी जगह राष्ट्रकूट और चोला डायनेस्टी आए हैं। अब हम बात करते हैं पुलकेशिन सेकंड की। पुलकेशिन सेकंड की he was the best known Chalukya ruler. देखिएगा, सबसे पहले तो याद रखिएगा कि पुलकेशिन चालुक्य, चालुक्य रूलर्स थे, पहली बात तो ये याद रखिएगा। He got kingdom from his uncle, और इनको ये जो किंगडम था उनके अंकल के द्वारा मिला था, जब वो उनके अंकल ने दिया था। He know about him for the Aihole Prashasti compose by his court poet Ravi Kirti. अब हमें इनके बारे में कैसे पता लगता है पुलकेशिन? हमें पुलकेशिन के बारे में पता लगता है ऐहोल प्रशस्ति है, जो प्रशस्ति है वहां से हमें पता लगता है। जो इनके कोर्ट पोएट थे रवि कृति, उन्होंने कंपोज किया है। रवि कीर्ति, रवि कीर्ति जो थे वो इनके कोर्ट पोएट हुआ करते थे पुलकेशिन सेकंड के। उन्होंने ही ऐहोल प्रशस्ति जो है कंपोज की थी, वहां पे लिखा था, उन्हीं के द्वारा हमें पुलकेशिन सेकंड के बारे में पता लगता है। The Prashasti tell us about his ancestor. देखिए इस प्रशस्ति से हमको उनके एंसेस्टर यानी पूर्वजों के बारे में पता लगता है। Four generation from father to son, और हमें इसके चार जनरेशन के बारे में भी पता लगता है। It tells that Pulakeshin check the advantage of, इसमें लिखा गया है कि पुलकेशिन जो था उन्होंने हर्षा जो थे उनके एडवांसेस को चेक किया। It said that after his defeat Harsha was no longer Harsha, और उन्होंने ये बोला कि जब ये हार जाएंगे तो हर्षा जो है वो बहुत ज्यादा देर तक हर्ष नहीं रह, हर्षा नहीं रह पाएंगे, यानी खुश नहीं रह पाएंगे। Pulakeshin second also defeat the Pallava king who took shelter behind the wall of Kanchipuram. Pulakeshin second जो है उन्होंने डिफीट किया पल्लव किंग्स को जो शेल्टर थे कांचीपुरम वॉल जो थी उसके पीछे जो शेल्टर थे। He also led expedition on the west and east coast, और इन्होंने वेस्ट और ईस्ट कोस्ट के लिए भी एक्सपेडिशन अपना स्टार्ट किया। अब आ जाते हैं हम administration of the kingdom. Kingdom का एडमिनिस्ट्रेशन किस तरीके से चला करता था। For the earlier king land revenue remain important and village remain the basic unit of administration. देखिएगा पहले में जो सबसे पहले अर्लियर किंग थे उनके लिए लैंड रेवेन्यू ही एक इंपॉर्टेंट वो होता था। उसके बाद विलेज जो था वो बेसिक यूनिट था एडमिनिस्ट्रेशन की। During this period new king development took place in the administration. अब इसी दौरान नए डेवलपमेंट हुए एडमिनिस्ट्रेशन में। During this period the king adopted a number of stands to win the support of those who were economically, socially, politically powerfully और हेड मिलिट्री स्ट्रेंथ। अब इसी दौरान किंग जो थे उन्होंने बहुत सारे ऐसे स्टेप्स रखे, जो ऐसे स्टेप्स उठाए जिसकी वजह से उनको इकोनॉमिकली जो सोशल पॉलिटिकली पावरफुल जो लोग थे, मिलिट्री स्ट्रेंथ थी उसमें उनको मदद मिली। ऐसे बहुत सारे स्टेप उठाए। Some important administrative post now became hereditary. अब जो बहुत एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट जो थी, बहुत इंपॉर्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट जो थी वो हेरिडेटरी हो गई, यानी वंशानुगत, मतलब कि अब जैसे कि आ, एक का पापा पिताजी अगर उस पोस्ट पे हैं तो बेटा आएगा तब भी वो उसी पोस्ट पे आ जाएगा, इस तरीके से वो हेरिडेटरी बन गई। जैसे कि एग्जाम्पल में हरिसेना, हरिसेना जो पोएट थे वो थे उन become a Mahadanda Nayak, chief justice like his father. देखिएगा अब हरिसेना जो थे उनके पिताजी भी आपका पोएट थे, उन्होंने हरिसेना को एक पोस्ट, हरिसेना को एक पोस्ट मिली, जिन पोएट थे उनको अब बोला गया महादंड नायक यानी chief justice. Sometime one person had more than one post, कहीं कहीं बार तो जैसे कि एक पर्सन जो है बहुत ज्यादा पोस्ट रखता था, जैसे आप अभी भी देखते होंगे हमारे यहाँ मिनिस्टर, एक मिनिस्टर दो दो तीन तीन मिनिस्ट्री संभालता है, तो सेम एज इट इज वहां पे भी एक जो व्यक्ति होता था वो बहुत सारी पोस्ट को हेल्ड करता था, एक से ज्यादा को, मतलब दो भी तीन भी हो सकते हैं। देखिए like Harisena was appointed the Mahadandanayak, Kumar Amatya important minister and Sandhi Vigrah Viragika, Viragika. देखिएगा हरिसेना जो थे वो पहले तो महादंड नायक एक पोस्ट उनके पास ये थी, महादंड नायक यानी कि चीफ जस्टिस। उसके बाद उनके पास दूसरी पोस्ट थी कुमार अमत्य, कुमार अमत्य मतलब एक बहुत इंपॉर्टेंट मिनिस्टर, एंड संधि विग्रहिका, संधि विग्रहिका मतलब ministry of war and peace. अब देखिएगा आप हरिसेना तीन तीन मिनिस्ट्री जो थे, तीन तीन पोस्ट जो थे वो संभाल रहे थे। Important man like Nagara Shreshthi, chief merchant of the city, the Sarthavaha, leader of the merchant caravan, Prathama Kulki, chief craftsman and the Kayastha head of scribes has a say in the local administration. अब आ जाते हैं हम rise of Samantha, Samantha, rise of Samantha. Like the earlier ruler, some of the king maintain a well organized army with elephant, chariots, cavalry and foot soldier. पहले की तरह जैसे कि आप भी, भी कुछ जो किंग थे वो अपने आप अपना जो थे वो ऐसे कैसे मैनेज करते थे। देखिए the like the earlier ruler, some king, some of the king maintain well organized army with elephant, chariots, cavalry and footwork. Earlier की तरह जैसे अभी भी किंग जो थे वो उन्होंने भी वेल ऑर्गेनाइज्ड आर्मी अपनी मेंटेन करी, उसके साथ साथ एलिफेंट मेंटेन किए, चैरियट्स, कैवलरी और फुट सोल्जर थे वो भी थे। समांथा, ठीक है, Samantha, these were military leader who provided the king with troops whenever he needed them. देखिएगा समांथा क्या होते थे, समांथा थे ये मिलिट्री लीडर्स थे जो किंग को ट्रूप्स प्रोवाइड कराया करते थे जब किंग को जरूरत हुआ करती थी। They were not paid regular salaries, और इनको जो थी वो रेगुलर सैलरीज नहीं दी जाती थी, इनको ग्रांट में लैंड दिया जाता था। क्या दिया जाता था? लैंड दिया जाता था। They collected revenue from the land and use this to maintain soldier and horse and provide equipment for warfare.
अब ये जो समानताज होते थे ये इसी लैंड से अपना एक रेवेन्यू कलेक्ट करते थे, अपने सोल्जर्स को मेंटेन करते थे, हॉर्सेस को मेंटेन करते थे और प्रोवाइड करते थे इक्विपमेंट, जो वॉरफेयर में इक्विपमेंट्स होते थे वो इनको प्रोवाइड किया करते थे। Whenever the ruler was weak they try to become independent. जब रूलर वीक हुआ करते थे तो ये अपने आप में इंडिपेंडेंट हो जाया करते थे, ठीक है। अब राइज ऑफ समानतास की बात करते हैं कैसे। देखिए समानता जो थे वो मिलिट्री लीडर्स थे, वो किंग्स को ट्रूप्स प्रोवाइड करते थे जब किंग्स को जरूरत हुआ करती थी। इनको रेगुलर सैलरीज नहीं दी जाती थी, इनको ग्रांट में लैंड दिया जाता था। इसी लैंड से वो क्या करते थे, रेवेन्यू कलेक्ट करते थे। रेवेन्यू जो कलेक्ट होता था उसी से अपने वो सोल्जर्स को मेंटेन करते थे, होल्स, हो, सॉरी, हॉर्सेस को मेंटेन करते थे, और जो वॉरफेयर में, जो वॉर में अगर इक्विपमेंट चाहिए होते थे वो भी वहीं से मिला करते थे। जब रूलर वीक हो जाया करते थे तो ये अपने आप में इंडिपेंडेंट हो जाया करते थे, याद रखिएगा। अब बात आ जाते हैं assembly in the southern kingdom. Southern kingdom में जो असेंबली थी वो कैसे होती थी, देखिए number of local assembly are mention in the inscription of Pallava. देखिए कि बहुत सारी जो, अ, इंस्क्रिप्शन है, नंबर ऑफ लोकल असेंबली है जो वो मेंशन है किसमें, इंस्क्रिप्शन ऑफ पल्लव, पल्लव के जो इंस्क्रिप्शन है उसमें। पहला सभा, सभा it was assembly of Brahmin land owners, ठीक है। जो सभा थी वो क्या थी, असेंबली थी किसकी, ब्राह्मण जो थे, लैंड ऑनर्स जो थे, जिनके पास जमीन थी उसकी। It function through sub committees which looked after irrigation, agriculture, operation, construction of road और लोकल टेम्पल्स एटसेट्रा। उसके बाद आ जाते हैं और it was a village assembly found in area where the land owner were not Brahmin. अब याद रखिएगा कि और कहाँ पे मिलते थे, ये विलेज असेंबली होती थी, ये उस जगह मिलती थी जहाँ पे लैंड के ऑनर ब्राह्मण नहीं हुआ करते थे। फिर है Nagaram, it was an organisation of merchant, ये जो था मर्चेंट का ऑर्गेनाइजेशन था। These assembly were probably control by rich and powerful land owners and merchant, और ये असेंबली को जो कंट्रोल करते थे वो बहुत ही ज्यादा पावरफुल और रिच जो लैंड ऑनर्स थे और मर्चेंट थे वो इस असेंबली को कंट्रोल करते थे। These assemblies continue to function for centuries, और ये जो असेंबली चली बहुत कई सालों तक, कई सालों तक, सौ सालों तक, कई सौ सालों तक ये फंक्शन में रही है। Life of a ordinary people, अब हमने तो बात कर ली, अब ऑर्डिनरी पीपल की लाइफ कैसे थी। देखिए life of ordinary people is revealed from the play and other account. Ordinary people के बारे में हमें जो प्ले हुए हैं, वहाँ पे नाच गाने वगैरह हुए हैं, जो प्लेज होते हैं, नाटक वाटक होते हैं, और अदर अकाउंट्स जो है वो हमें वहाँ से पता लगता है। एक प्ले है का-, कालिदास का, a play of Kalidas depicted man and women other than king and Brahmin speaking Prakrit the language of common man. उसके बाद आता है description of the plight of a poor fisherman is found in Abhijna Shakuntalam, a play of Kalidas. अब एक पुअर फिशरमैन के बारे में भी हमें पता चलता है, कहाँ से पता लगता है हमें, सॉरी जो पुअर फिशरमैन के बारे में हमें वो कहाँ से पता लगता है, अभिजना एक शकुंतलम प्ले है कालिदास का, हमें वहाँ से पता लगता है। फाहियान या फाशियान जो भी बोलते हो, हैज आप लोग इसे जैसे भी बोले, फाहियान भी होता है और फाशियान भी लोग कुछ बोलते हैं इसे। Has describe the Plight of untouchables, इसने अनटचेबल्स के बारे में बताया। देखिए, who were ill treated by the high and mighty, जो हाई लोग होते थे वो इनको इल ट्रीट करते थे। He said that they were used to live on the outskirt of the city, और ये सिटी के बाहर ही रहा करते थे। फाहियान ने भी एक और बात भी बोली है, said that untouchable had to scrape a piece of wood whenever they enter to the town और मार्केट। जो अनटचेबल लोग होते थे, कास्ट के लोग होते थे, वो हमेशा अपने साथ, सॉरी हमेशा तो नहीं, जब वो मार्केट में एंटर होते थे या टाउन में एंटर होते थे तो एक वो अपने हाथ में वुड का पीस ले लिया करते थे और उसे बजाया करते थे। जब वो आवाज निकलती थी तो जब आवाज निकलती थी तो उसके बाद वो लोगों को सुनाई दे जाती थी। तो इसी के कारण जो, अ, बड़ी जात के हाई कास्ट के लोग होते थे वो अलग हो जाते थे, वो इन्हें देखना भी पसंद नहीं करते थे। तो कहने का मतलब यह है कि अगर वो टाउन और, अ, मार्केट में एंटर होते थे तो उन्हें घंटी बजा के एंटर होना पड़ता था कि ताकि कोई भी उन्हें देखे ना, तो वो अछूत ना हो जाए। अब आप बताइएगा कि किसी के ऐसे देखने से कोई अछूत कैसे हो सकता है। ये डिस्क्रिमिनेशन आज का नहीं है, ये बहुत पुराना डिस्क्रिमिनेशन है इंडिया में और भी अलग अलग जगह जहां भी डिस्क्रिमिनेशन हुआ। ऐसा डिस्क्रिमिनेशन कभी भी नहीं होना चाहिए। ये जो हमारे समाज के लिए डिस्क्रिमिनेशन है बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। सबको इक्वल ट्रीट करना चाहिए। हर एक कास्ट में हर एक प्रकार के आपको लोग मिलेंगे, इंटेलिजेंट भी मिलेंगे आपको, आपको एजुकेटेड भी मिलेंगे, इलिटरेट भी मिलेंगे, सब प्रकार के लोग मिलेंगे। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप किसी भी एक कम्युनिटी को इस तरीके से ट्रीट करें कि वो इंफीरियर आपसे महसूस करे। अब उसमें उस व्यक्ति की क्या गलती है, कल को आप ब्राह्मण किसी सॉरी ऊपर कास्ट में पैदा हुए, आपके अलग हिसाब है, फिर आप अगले ही पल में, अ, आप किसी अगले जन्म में कहते हैं कि अगर आपका जन्म हुआ तो आप किसी लोअर कास्ट में पैदा होते हैं, तो आप सोचिएगा कि आपके ऊपर कैसा बीतेगी। वो सब चीज़ें आप अपने पे एप्लीकेबल करिएगा, तब आप जाके खुद समझेंगे कि उनको कितनी तकलीफ होती है। अब उसके बाद आ जाते हैं जो हमने एक कहानी पढ़ी थी अभी, कहानी के बारे में थोड़ा सा पता था कि ऑर्डिनरी पीपल के बारे में हमें कैसे पता लगता है। देखिएगा, द फिशरमैन ऑफ अभिजन शकुंतलम, ठीक है, अभिजन, अभिजन शकुंतलम एक पोएट कालिदास ने जो लिखी थी, वहां से पता लगता है। देखिए, Abhijna Shakuntalam is a world renowned play written by Kalidas, is the love story of king Dushyant and young women name Shakuntala. याद रखिएगा, अभिजन शकुंतलम जो है वो एक लव स्टोरी है किंग दुष्यंत के बारे में और एक वुमेन थी, यंग वुमेन, जिसका नाम था शकुंतला। याद रखिएगा। When the couple were, when the couple were to separate, Dushyant gave a ring to Shakuntala as a souvenir to so that his man could recognize her when she would visit the place.
ठीक है, सॉरी, फिर आते हैं। When the couple were to separate, जब कपल, ये दो कपल सेपरेट हुए, दुष्यंत जो थे, राजा जो थे, उन्होंने एक रिंग गिफ्ट करी, शकुंतला को रिंग दी, ठीक है। सॉवनिर, सॉवनिर का मतलब होता है यादगार में, so that his man could recognise her when she would visit the palaces, के जो भी उसके व्यक्ति हैं, दुष्यंत के जो व्यक्ति हैं, वो उन्हें बहुत आसानी से पहचान ले जब भी वो विजिट करें पैलेस में। But the ring was swallowed by a fish when Shakuntala was waving her hand in the river. अब गलती से जब शकुंतला जो है, वो वुमेन जो हैं, वो अपने जब ये आपका रिवर के पास बैठी हुई थी तो गलती से उनकी वो रिंग गिर गई और गिरने के बाद वो फिश जो थी वो निगल गई। अब the fisherman found that ring, but when he went to the place with it, the gateman accused him for theft and called the police. अब जब ये फिशरमैन के पास जो फिश गई, जिस फिश ने इसे नकला, निगला था, तो एक मछुआरा जो था उसने मछली को जब पकड़ा, जब पकड़ा तो उसमें से वो रिंग मिली, रिंग मिली तो वो फिशरमैन जो है वो पहले पैलेस जो है वहाँ पे लेकर गया। जब गेटमैन ने उस रिंग को देखा तो उन्होंने ऐसा बोला, उन्हें पकड़ लिया और ये बोला कि ये चोर है और पुलिस को बुलाया। The policeman was rude to the fisherman. अब जब पुलिसमैन आए तो उन्होंने फिशरमैन के साथ बहुत ही ज्यादा रूड बिहेव किया। However when the ring reached the king he was very happy and rewarded the fisherman. अब जब ये रिंग किंग के पास पहुँची तो किंग जो थे वो बहुत ही खुश हुए हैं और उसके बाद जब खुश हुए थे उन्होंने जो फिशरमैन था उसे रिवॉर्ड भी दिया है। But the police officer and gateman decided to take a share of the reward and went with the fisherman to have a drink. अब आते हैं the whole world was swallowed up in the dust. देखिए Banabhatta had describe of the king army on move. Banabhatta बताते हैं कि किंग की आर्मी जब मूव करती थी तो क्या होता था। The king travel with enormous amount of equipment including weapons, pots, pans, furnitures, golden food stalls, food including like, uh, animals including like goat, deers, rabbits, vegetables, spices, etcetera. जब किंग ट्रैवल करते थे तो उनके साथ बहुत सारी चीजें चलती थी। देखिए जैसे वेपन भी चलते थे, वे पॉट्स भी चलते थे, उनके साथ पैन्स होते थे, फर्नीचर भी जाया करते थे जब होते थे, एनिमल्स में गोट, डियर, रैबिट वगैरह ये सब जाया करते थे। These was carried on cart and loaded on pack animals such as camels and elephants. इनमें से ये जो कैरिड थे ये कार्ट में जाया करते थे, लोडेड हुआ करते थे एनिमल्स के पीठ के ऊपर, जैसे कि कैमल्स और एलिफेंट हो गए उसमें। The huge army was accompanied by musician Beating drums and other playing horns. और इसके अलावा भी जो आर्मी में थी, आर्मी में म्यूजिशियंस भी होते थे जो ड्रम बजाया करते थे, हॉर्न्स थे, ट्रम्पेट्स थे। When the army move through the village, जब आर्मी विलेज से मूव करती थी तो विलेजर्स जो थे उनको गिफ्ट दिया करते थे, कर्ड दिया करते थे, गुड़ दिया करते थे, फ्लावर्स दिया करते थे, एनिमल्स के लिए चारा दिया करते थे। The villagers also try to meet the king and place their complaint petition before the him. और जब ये आर्मी निकलती थी, किंग की जो आर्मी निकलती थी, तो वहाँ के जो विलेजर्स थे वो ये भी चाहते थे कि हम किंग से मिले, किंग से मिलने के बाद उनसे कंप्लेंट करें कि हमारी ये चीज़ पूरी नहीं हो रही है, उनके सामने पिटीशन रखते थे। When the army moved from the village it left a trail of destruction behind it. पर याद रखिएगा, जब भी आर्मी मूव करती थी विलेज से तो उसके साथ बहुत ही ज़्यादा डिस-, अ, डिस्ट्रक्शन होता था पीछे की तरफ, वो मतलब बहुत ही ज़्यादा डिस्ट्रक्शन करके चल जाते थे, मतलब डिस्ट्रक्शन का मतलब है कि तहस नहस करके चल जाते थे। एक बाणभट्ट जो है वो सेज करते हैं, the whole world was swallowed by, swallowed up in dust. इसका मतलब है पूरी दुनिया धूल में समा गई, ठीक है। As the elephant trampled down the hut of villagers and the oxen yoked to the caravans of merchant ran away with loud noise due to fear and confusion. देखिए कि जब ये निकलती थी इसकी आपकी किंग की जो, किंग जब मूव करते थे विलेजेस से, तो उनके जो एलिफेंट हुआ करते थे वो विलेजर्स के घर को तोड़ दिया करते थे, जो उनके बैल वगैरह होते थे वो, अ, डर जो था, नॉइज जो वो आपके ट्रम्पेट वगैरह बजा के चलते थे, उसकी नॉइज से वो भाग जाया करते थे, भागते थे। तो जब वो भागते थे तो वो ये नहीं देखते थे कि क्या घर, क्या वो, क्या नुकसान हो रहा, तो वो कहीं कहीं बाहर तो घरों को भी उड़ा के चले जाते थे। तो आप ऐसा अनुमान मानिएगा कि एक जो किंग होता है वो किसके लिए होता है, किंग जो होता है वो पीपल्स के रक्षा के लिए होता है। तो अब आप उस किंग की कल्पना कीजिएगा कि जो अपनी शान और शौकत और अपनी, अ, किसी भी चीज के लिए विलेजर्स की भी वो परवाह नहीं कर रहा है। जब वो वहाँ से निकल रहा है तो पूरा का पूरा एक आपका बहुत ही अच्छा झांकी सी निकली, बहुत अच्छे से सबने वो किया, उसके बाद जो विलेजर्स हैं उनके घर भी टूट गए। तो आप सपोज करिए, ऐसा आज भी देखने को आप मिलता है, कभी आप देखिएगा कि कहीं कोई गवर्नमेंट प्रोग्राम करवाती है तो जब स्टार्टिंग होती है, जब इस मतलब होने वाला होता है तब कितने अच्छे से रहता है, जिस दिन तक होती हैं तब भी बहुत अच्छे से फंक्शन जिस दिन होता है तब भी बहुत अच्छे रहते हैं, जैसे फंक्शन जा, चला जाता है, खत्म हो जाता है, तो उसके बाद जितनी भी सारी चीजें आप वहां पे देखेंगे कि बिल्कुल फैल जाती हैं। ऐसी जैसे आप अपने घर में आस पड़ोस में भी देखते होंगे कि कोई छोटा मोटा फंक्शन होता है तो जब टेंट वेंट लगता है तो बहुत सुंदर लगता है, जैसे ही खाने का सिस्टम स्टार्ट होता है, अगर डिस्पोजेबल में अगर आप सपोज करिएगा कि होगा तो वो कुछ डिस्पोजेबल इस घर में, घर के उधर फीके रहेंगे, कुछ उधर फीके रहेंगे, तो इसी तरीके से ऐसा होना नहीं चाहिए।
Somewhere else the rise of Islam. अब बात करते हैं हम इस्लाम जो था वो किस तरीके से उदय हुआ, राइज कैसे हुआ। Arab Arabia a desert area remained a hub of communication of for centuries. Arabia जो है एक डेजर्ट एरिया है, ये कम्युनिके सेंचुरीज हब था कम्युनिकेशन का, बहुत सारी सेंचुरीज तक रहा है। Arab merchant and sailor played an important role in the sea trade between India and Europe. अब जो हमारे अरब मर्चेंट जो थे उन्होंने बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया सी ट्रेड में इंडिया और यूरोप के बीच में। The Bedouins who lived in Arabia were pastoral tribe. देखिए बेडोइंस जो थे एक अरेबिया पेस्टोरल ट्राइब है जिन जो अपने आप में ही डिपेंड है किस पे, कैमल पे और एनिमल पे डिपेंड हैं। Around 1400 years ago, Prophet Muhammad introduced new religion called Islam in Arabia. आज से लगभग 1400 साल पहले प्रॉफेट मोहम्मद एक नाम के व्यक्ति जो थे उन्होंने एक नए रिलीजन की स्थापना करी जिसका नाम था इस्लाम अरेबिया में। The new religion laid stress on equality and unity of all before Allah. देखिए कि जो नया रिलीजन हुआ उसने ये बोला, स्ट्रेस किस पे दिया, इक्वालिटी पे स्ट्रेस दिया कि इस धर्म में सब इक्वल रहेंगे। उसके बाद उन्होंने कहा कि हम झुकेंगे जो भी कुछ भी, हमारा एक ही सुप्रीम गॉड है जिसका नाम है अल्लाह, हम अल्लाह के आगे ही इबादत करेंगे, हम और किसी की इबादत नहीं करेंगे। The sacred book of this religion came to be known as Quran. और इनकी सबसे जो सेक्रेड बुक है यानी पवित्र बुक जो है उसको हम क्या बोलते हैं, कुरान बोलते हैं। Within a hundred years Islam spread to North Africa, Spain, Iran and India. कई साल मतलब कुछ सालों के दौरान ही दौरान, कई हजारों कई सौ सालों के दौरान ही दौरान, जैसे कि 100 200 300 साल के दौरान दौरान जो वो आपका इस्लाम जो है North Africa, Spain, Iran, India भी पहुंचा। Arab sailor brought this religion to the subcontinent. और हमारे इस सब कॉन्टिनेंट में अरब जो सेलर थे वही इस धर्म को लेके आए हैं। About 13 years ago, Arab soldier conquered Sindh and gradually the religion spread in India. और लगभग आज सौ तेरह सौ साल पहले जब अरब के सोल्जर जो थे उन्होंने सिंध पे कब्जा किया, तब हमारे इंडिया में इस नए रिलीजन यानी इस्लाम का जन्म होता है। आशा करता हूं आपको अच्छे से, बहुत अच्छे से चैप्टर समझ आया होगा। हर बार की तरह जैसे कि हम ब्रेन बूस्टर डालते हैं तो इसमें भी ब्रेन बूस्टर का हमने डाला है, तो आशा करता हूं आप इन पूरे चैप्टर को पहले पढ़िएगा, समझिएगा, उसके बाद आप ब्रेन बूस्टर पे आए। ब्रेन बूस्टर पे आने के बाद आप अपने क्वेश्चंस को चेक करिएगा, अपने आप से लगाइएगा कि कितने आप सही हैं, आपको आंसर नीचे मिल जाएंगे। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं brain booster. Question number 1, which of the following Gupta king is known as Shaka conqueror. देखिएगा कौन सा गुप्ता रूलर था जिनको ऐसे शाका कॉन्क्वरर के उसमें जाना जाता है। A Chandragupta 1, B Samudragupta, C Chandragupta second, D Bhanugupta.
Question number two, which of the following statement about Harshavardhan is not true? Harshavardhan के बारे में इसमें से ये कौन सा घटना सत्य नहीं है? पहला, information about Harshavardhan is obtained from his biography Harshacharita written by Banabhatta in Sanskrit. देखिएगा कि पहला तो ये है कि हमें हर्षवर्धन के बारे में कहाँ से पता लगता है, हर्षवर्धन के बारे में हमें किस जगह से पता लगता है, पहली बात तो ये हर्षवर्धन के बा-, हमें बारे में बायोग्राफी से पता लगता है, हर्षचरित्र जो लिखी थी बाणभट्ट ने संस्कृत में, ऑप्शन ए। ऑप्शन बी है the Chinese traveller Xuanzang stay for a long period at the court of Harshavardhan. जो एक चाइनीज ट्रैवलर थे वो बहुत सारे समय तक, अ, आपके हर्षवर्धन के पीरियड के दौरान बहुत समय तक रहे। उसके बाद ही occupied Kannauj and attack Bengal, इन्होंने कन्नौज को ऑक्यूपाई किया और बंगाल पे अटैक किया। He was the eldest son of his father and after the death of his father he sat on throne of Thaneshwar. ये अपने पिता के एल्डेस्ट सन थे और अपने पिता की मृत्यु के बाद इनको थानेश्वर जो है वहां पे थ्रोन मिला था थानेश्वर का। उसके बाद आपका आ जाता है क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका, by which Chalukya ruler Harsha was stop when after crossing the Narmada he tried to occupy. देखें देखिए वो कौन सा चालुक्य रूलर था जिसने हर्षा को रोका जब वो नर्मदा नदी पार कर रहे थे डेक्कन को ऑक्यूपाई करने के लिए। पहला पुलकेशिन सेकंड, दूसरा रविकृति कीर्ति सॉरी, सी है बाणभट्ट, डी है Vishakha Datta. Question number four, which of the following was Samudragupta policy specifically toward the ruler of Dakshinapatha? Dakshinapatha के उस हिसाब में, मतलब उसके उसमें Samudragupta की कौन सी पॉलिसी जो है वो सही है है। The they surrender after being defeated and they were allowed to rule again. जब वो हार गए तो उन्होंने अपने आप को सरेंडर कर दिया, पर उसके बाद भी वो रूल करते रहे। B, their kingdom was uprooted and made a part of Samudragupta. उनका जो किंगडम था वो उजाड़ दिया गया और उस Samudragupta ने अपने एम्पायर में कैप्चर कर लिया उसे। C, they submitted to Samudragupta and offer daughter in marriage. या डी, उन्होंने Samudragupta के सामने सबमिटेड कर दिया और अपनी डॉटर को मैरिज के लिए दे दिया। They bought tribute, followed his order, attend his court. Question number five है, king Harshavardhan court poet Banabhatta wrote his biography the Harshacharita in. Harshacharita एक बायोग्राफी है हर्षवर्धन की, ठीक है, वो किसके द्वारा लिखी गई है? बाणभट्ट के द्वारा लिखी है, पर कौन सी लैंग्वेज में लिखी गई है? A Prakrit, B Hindi, C Urdu, D Sanskrit. Question number six, the first Gupta ruler to assume the title of Maharaja Adhiraj. कौन से पहले गुप्ता रूल थे जिन्होंने महाराजा अधिराज का टाइटल ग्रहण किया? A Srigupta, B Ghatotkacha, C Chandragupta first या D Chandragupta second. Question number seven, after Samudragupta Chandragupta second sat on the throne of Magadh, which of the following is the title he assumed after defeating the Shakya? ठीक है, आफ्टर Samudragupta, Samudragupta के बाद चंद्रगुप्त सेकंड है, वो किस पे बैठे? गद्दी मरा, सॉरी मगध की गद्दी पे बैठे। बैठने के बाद उन्होंने कौन सा टाइटल एज्यूम किया जब उन्होंने शाकास को डिफीट कर दिया था? पहला ए महाराजा, बी चक्रवर्ती, सी शकारी विक्रमादित्य या डी महासम्राट।
Eight, Fahien visited India during the reign of Fahien या फाशियान, जो भी आप इसे बोलना चाहें दोनों में से, वो कौन से रे, किसके रेन में India आए थे? Harshavardhana, B Ashoka, C Chandragupta second या डी नन ऑफ दिस। उसके बाद आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 9 पे आ जाते हैं। Hiuen Tsang visit India during the reign of A Chandragupta Maurya, B Harshavardhana, C Nagabhata second, D none of this. Question number 10, who compose the Prayag Prashasti? Prayag Prashasti किसने कंपोज करी थी? हे Harisena, B Ravi Kirti, D C sorry Kalidas, D Banabhatta. Question number 11, the Vikram Samvat is traditionally associated with Vikram Samvat किससे एसोसिएटेड? हर्षवर्धन से, अशोका से, चंद्रगुप्त या नन ऑफ दिस, इसमें से कोई नहीं। Who was the, who of the following had marriage relation with Samudragupta? इनमें से किसके समुद्रगुप्त से मैरिज रिलेशन के उसमें थे? A Kushan, B Shaka, C ruler of Sri Lanka, D all of these. Question number 13 पे आ जाते हैं हम। क्वेश्चन नंबर 13 क्या कहता है? Raichur is located between the river. Raichur जो है वो किस रिवर के बीच में लोकेटेड है? Godavari Krishna, Krishna Tungabhadra, Mahanadi Krishna, D Tungabhadra and Kaveri. Which of the following was assembly of Brahmin land owners? इनमें से किस, कौन सी असेंबली है ब्राह्मण लैंड ओनर्स की? A Ur, B Nagaram, C Sabha, D none of this. The Arab conquered Sindh about dash hundred years ago. अरब ने सिंध पे कब कब्जा किया? 1600 साल पहले, 1500 साल पहले, ऑप्शन सी 1400 साल पहले है, ऑप्शन बी 1300 साल पहले। आपको आंसर ये मिल जाएँगे, ये सारे आंसर हैं आपके 1 से लेके 15 तक के। लेट्स रिकॉल में आ जाते हैं हम। स्टेट वेदर ट्रू और फॉल्स, इसमें से कौन सा ट्रू और कौन सा फॉल्स है। देखिए, Harisena compose a Prashasti in praise of Gautamiputra Shri Satakarni, false. B the ruler of Aryavrat brought tribute to Samudragupta, false. C there were 12 ruler in Dakshinapatha, true. Takshashila and Madurai were important centre under the control of the Gupta ruler, false. Aihole was the capital of Pallavas, false. Aihole किसकी कैपिटल थी आप कमेंट करके बताइएगा। Local assembly function for several century in south, जो लोकल असेंबली थी वो कई सालों तक, कई सौ सालों तक वो अस्तित्व में रही India, साउथ India में, ट्रू। उसके बाद है the three author who wrote about Harshavardhana was, वो कौन से रूलर हैं, सॉरी ऑथर हैं जिन्होंने हर्षवर्धन के बारे में लिखा? A Banabhatta who wrote Harshacharita, Ji Xuanzang Chinese pilgrim who spent a lots of time at Harsha court, C, C sorry third है Ravi Kirti who wrote about Harsha defeat by Pulakeshin second. उसके बाद आते हैं हम 3 पे, a new change in the army occurred at this time, इसी समय आर्मी में जो था, अ, चेंज हुआ। A new military leader arose who provide the king with troop and equipment whenever he needed. इसके दौरान एक मिलिट्री लीडर राइज हुए जो किंग को ट्रूप्स प्रोवाइड करते थे जब किंग को जरूरत होती थी, जिसको बोलते थे सामंत बोलते थे। They were not paid salary but receive grant of land. इनको सैलरी नहीं मिलती थी पर लैंड मिलती थी ग्रांट में। इसी लैंड से वो रेवेन्यू कलेक्ट करते थे। रेवेन्यू कलेक्ट जब करते थे उसी से वो सो हॉर्स और सो, सॉरी सोल्जर और हॉर्सेज मेंटेन करते थे। For sorry the new administrative arrangement during the period were, पहला some important administrative post now became hereditary. पहले के कुछ एडमिनिस्ट्रेशन पोस्ट जो थे हेरिडेटरी बन गए, जैसे हरिसेना जो थे, पोएट जो थे वो महादंड नायक बन गए, चीफ जस्टिस बन गए अपने पापा की तरह। बी समटाइम एक पर्सन के पास एक से ज़्यादा पोस्ट होती थी, जैसे कि हरिसेना के पास वो महादंड नायक यानी कि आपका चीफ जस्टिस भी, उसके बाद कुमार अमात्य यानी इंपॉर्टेंट मिनिस्टर भी थे, फिर संधि विग्रहिका minister of war and peace भी थे। Important man like Nagara Shreshthi chief merchant of city, जा सार्थवाह, उसके बाद है Prathama Kulika and Kayastha head of scribe has in the administration. अब ये आ जाते हैं, let discuss. If Arvind would have to act as Samudragupta, he had to be done of the following thing. He had to successful plan his campaign all part of India. उसे अपने सक्सेसफुल प्लान बनाना होगा किसके, इंडिया को, कैंपेन इंडिया के लिए। उसके बाद है he had to lead his army in battle, उसे अपनी आर्मी को लीड करना होगा बैटल में। He had to establish efficient administration system, उसने अपनी एडमिनिस्ट्रेशन जो सिस्टम था बहुत अच्छा बनाया। He had to work warfare of the people, वो वेलफेयर पीपल के वेलफेयर के लिए करे, अब वर्क करे। The ordinary people would have not been able to read the understood the Prashasti because these were written in Sanskrit which is not the language of the ordinary people. Thank you guys, अब हम मिलते हैं आपको अगली वीडियोस में।